Hello students, welcome to all of you on my YouTube channel Biology by Sachin Punia. आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे Female Reproductive System के बारे में। सबसे पहले हमको पता होना चाहिए जो Female Reproductive System है उसमें कौन-कौन से फीमेल ऑर्गन्स आते हैं, मतलब कि Female Reproductive Organs कौन-कौन से हैं। तो वो मैंने आपको बताया था, दो टाइप के होंगे, एक होएगा प्राइमरी सेक्स ऑर्गन और एक होएगा एसेसरी सेक्स ऑर्गन। अब ये देखिए, सबसे पहले प्राइमरी सेक्स ऑर्गन किसे बोलेंगे, उसे बोलते हैं ovary को। फीमेल के अंदर जो gametes की फॉर्मेशन करवाएगी उसको बोलते हैं ovary. और फीमेल के केस में gamete क्या होता है, ओवम होता है या फिर ओवा होता है। उसके बाद जो एसेसरी सेक्स ऑर्गन्स है वो क्या क्या है, देखिए अपने पास ओविडक्ट है, uterus है, cervix है, vagina है एंड External Genitalia है। ये सारे के सारे ऑर्गन मिलकर क्या करते हैं, रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। All these organs along with mammary glands are integrated structurally and functionally to support the process like ovulation, fertilization, pregnancy, birth and child care. अब इसका कहने का मतलब ये सारे के सारे जितने अपने पास रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं वो mammaryglands के साथ इंटीग्रेटेड वे में काम करेंगे, मतलब कि मिलकर काम करेंगे। और जो ये प्रोसेस है जैसे ओव्यूलेशन है, फर्टिलाइजेशन है, प्रेगनेंसी है, बर्थ है, चाइल्ड केयर है, इन सभी प्रोसेस में सारे के सारे मिलकर काम करेंगे। उसके बाद स्टार्ट करते हैं ovary से। सबसे पहले ovary के बारे में पता होना चाहिए अपने पास क्या भी प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स हैं जो कि gametes की फॉर्मेशन करवाती है। Ovary produce female gamete, ये क्या करती है, female gamete की फॉर्मेशन करवाएगी, जिसे क्या बोलते हैं हम, ओवम बोलते हैं। Also produce steroid hormones like estrogen and progesterone. अब ये क्या करती है ovary, कुछ एक स्टेरॉइड हार्मोन रिलीज करती है, प्रोड्यूस करती है। वो कौन कौन से हैं, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। उसके बाद जो ovary होती है इनकी लोकेशन क्या होती है, कहाँ पर ये प्रेजेंट होती है, तो ovaries are located one on each side of lower abdomen, मतलब कि लोअर एब्डोमेन के दोनों तरफ एक एक होती है। टोटल ovary कितनी है अपने पास, दो है। उसके बाद इसकी शेप कैसी होती है, तो ये ovary जो है ओवल शेप की होती है। इनका साइज कितना होता है, वो होता है two to four centimetre in length, दो से लेकर चार सेंटीमीटर उनकी लेंथ होती है। Ovary are connected to pelvic wall and uterus by ligaments. अगर आपसे पूछा जाए जो ovary है उनको कनेक्ट कौन करता है, किसके साथ, पेल्विक वॉल और uterus के साथ, तो वो क्या है अपने पास लिगामेंट्स है। लिगामेंट्स इनको बांध के रखते हैं, कनेक्ट करके रखते हैं। उसके बाद पार्ट्स ऑफ ovary देखते हैं, मतलब कि ovary के अंदर क्या क्या होता है। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया ovary की शेप कैसी है, ओवल शेप है। उस, उसके हमने क्या कर दिया, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। जो ovary है, ovary is divided into two parts.
The first is cortex. एक को नाम दे दिया कोर्टेक्स और दूसरे को बोल दिया मेडुला। अब ये कोर्टेक्स क्या है और मेडुला क्या है? तो जो पेरिफेरल पोर्शन है ovary का, बाहर का जो पोर्शन है, बाहर की तरफ वाला पोर्शन, उसको बोलते हैं कोर्टेक्स। और जो मिडल सेंटर का जो पोर्शन है उसे क्या बोल देंगे? मेडुला। इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है, एम से मिडल और एम से मेडुला। तो बीच वाला जो है वो मेडुला है और चारों तरफ पेरिफेरी वाला वो क्या है? कोर्टेक्स है। उसके बाद देखिए, the outermost layer of ovary is called germinal epithelium. Ovary की जो सबसे बाहर वाली लेयर है उसे हम क्या बोलेंगे? जर्मिनल एपिथेलियम बोलेंगे। अभी देखेंगे डायग्राम में, उससे पहले एक दो पॉइंट और देखते हैं क्या क्या है। Layer inner to germinal layer is called peritoneum. अब पेरिटोनियम के अंदर क्या होएगा? कोर्टेक्स होएगा, और कोर्टेक्स के अंदर क्या आएगा? मेडुला आएगा। ये हमको स्ट्रक्चर के बारे में इसका पता होना चाहिए कौन कौन से ovary के पार्ट है। सबसे बाहर वाली लेयर को बोला जर्मिनल एपिथेलियम, उसके अंदर पेरिटोनियम, उसके अंदर कोर्टेक्स, और कोर्टेक्स के अंदर मतलब कि सेंटर में जो है वो क्या है अपने पास? मेडुला है। Ovary की स्ट्रक्चर देखते चलो अभी, ये देखिए अपने पास स्ट्रक्चर ऑफ ovary आपके सामने स्क्रीन पे है। सबसे बाहर वाली लेयर आप देखोगे यहाँ पे जर्मिनल एपिथेलियम है, बीच वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है मेडुला है, और उससे बाहर वाला क्या है? कोर्टेक्स। अब देखो जो मेडुला है उसमें आपको ब्लड वेजल्स दिखा रखी है डायग्राम में, आप नोटिस करोगे तो। तो मेडुला में क्या होता है? ब्लड वेजल्स होती है, पहली बात। दूसरी, जो कोर्टेक्स अपने पास है, कोर्टेक्स में मास ऑफ सेल मिलता है, मतलब कि सेल्स का गुच्छा मिलेगा, और उस गुच्छे को हम क्या बोलते हैं? फोलिकल बोलते हैं। उस फोलिकल की फर्दर डेवलपमेंट जो है वो हम आगे पढ़ेंगे, ऊजेनेसिस जब हम पढ़ेंगे। उससे पहले आपको बेसिक आइडिया होना चाहिए कौन सी स्ट्रक्चर कहाँ पर है। जो कोर्टेक्स है उसके अंदर फोलिकल्स हैं, मेडुला है उसके अंदर ब्लड वेजल्स हैं, और जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है वो क्या है? जर्मिनल एपिथेलियम है। ये आपको डायग्राम में दिख रहा है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, फीमेल एसेसरी डक्ट्स कौन कौन सी है। सबसे पहले मेल के केस में हमने पढ़ी थी, मेल के केस में क्या था? वासा इफरेंसिया था, एपिडिडाइमस था, वासा डिफरेंशिया था, रेटे टेस्टिस था। वहाँ पर जो मेल के केस में सारी की सारी क्या थी अपने पास? असेसरी डक्ट्स थी। तो फीमेल के केस में असेसरी डक्ट्स कौन कौन सी है वो देखते हैं। तो सबसे पहले अपने पास निकल के आती है वो है ओविडक्ट, या फिर इनका दूसरा नाम होता है फैलोपियन ट्यूब्स। उसके बाद है uterus, जिसे हम वोम्ब भी बोलते हैं। उसके बाद vagina. ये सारी की सारी अपने पास क्या है भाई? फीमेल एसेसरी डक्ट्स है, मतलब कि सारी की सारी डक्ट मिलकर क्या करती है? Reproductive system को बनाती है। उसके बाद ओविडक्ट के बारे में पढ़ते हैं, मतलब ओविडक्ट या fallopiantube ये क्या है। तो सबसे पहली बात, इसकी लेंथ कितनी होती है? 10 से लेकर 12 सेंटीमीटर तक इसकी लेंथ होती है। Extend from ovary to uterus, ये मिलती कहाँ पर है? तो ये ovary से लेकर uterus तक फैली हुई होती है, मतलब कि ये uterus और ovary को जोड़ती है।
It has three parts. जो ओविडक्ट है अपने पास, इसके तीन पार्ट्स होते हैं। वो कौन कौन से देखिए, सबसे पहला जो है वो है इन्फंडिबुलम। ये वो वाला पोर्शन है जो कि ovary के सबसे पास में होता है, क्लोजेस्ट टू ovary. दूसरा जो पोर्शन है वो होता है एम्पुला, और ये जो अपने पास पोर्शन है इसका जो ल्यूमन है, जो अंदर वाला स्पेस है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है, तो इसलिए बोलते हैं इसका ल्यूमन क्या है, वाइडर है, चौड़ा है। उसके बाद जो तीसरा पार्ट है उसे बोलते हैं इस्थमस। जो इस्थमस है उसका ल्यूमन जो है वो नैरो होता है, पतला होता है। और इस्थमस कहाँ पर होता है, ये क्या होता है भाई, uterus के पास में होता है, मतलब कि uterus को ज्वाइन करता है। उसके बाद infundibulum have finger like projection called fimbriae. जो इन्फंडिबुलम जो अपने पास fallopiantube का जो पार्ट है ovary के पास है जो, उसके पास फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है, और उन फिंगर लाइक प्रोजेक्शन को क्या बोलते हैं, फिम्ब्री बोलते हैं। अब देखो इन फिम्ब्री का काम क्या है, fimbriae help in collection of ovum after ovulation. जैसे ही ओव्यूलेशन होएगा वहां से ओवम को पकड़ के आगे भेजेगा कौन, फिम्ब्री। उनका काम क्या है, collection of ovum after ovulation. उसके बाद diagrammatic section view of female reproductive system. अब हमको क्या करना है, reproductive system का डायग्राम समझना है। ये देखिए आपके सामने स्क्रीन पे है, ये जो डायग्राम बना रखा है इसमें आप नोटिस कर सकते हो जो ovary दिख रही है, दोनों साइड जो ovary है, ओवल शेप्ड ovary है, इनको बांध कर किसने रख रखा है, लिगामेंट्स ने। इसके पास वाला जो अपने पास पोर्शन है ovary के पास वाला इन्फंडिबुलम, देखो ये राइट साइड दिखा रखा जो fallopiantube लिख रखा है, यहाँ पर फिम्ब्री जो है ये देखो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन आपको दिख रही है, और ये है कौन से पोर्शन में, वो है इन्फंडिबुलम में है। उससे अगला जो पोर्शन है एम्पुला, वो आप देख पा रहे हो, और उससे अगला क्या है, इस्थमस। तो ये तीनों के तीन पोर्शन किसके हो गए अपने पास, fallopiantube के पोर्शन हो गए। उसके साथ साथ इसमें देखो ये जो बीच में दिखा रखा है, बीच वाला जो स्पेस है अपने पास, यूटेराइन कैविटी आपको दिख रही है, ये क्या है, uterus की कैविटी है, और बीच में जो आपको दिख रहा है ये क्या है, uterus है। उससे नीचे जब आओगे तो आपको दिख रहा है cervix है, cervix के बीच की जो कैविटी है उसको बोलते हैं सर्वाइकल कैनाल, और सर्वाइकल कैनाल के नीचे क्या होती है, vagina होती है। ये है अपने पास female reproductive system का डायग्राम। उसके बाद uterus के बारे में पढ़ते हैं। uterus क्या होता है, सिंगल होता है, अकेला मिलेगा, और इसका दूसरा नाम क्या है, वोम्ब है, गर्भ जिसको हम बोलते हैं। उसके बाद शेप कैसी इसकी, इसकी शेप होती है इन्वर्टेड पियर शेप, जो नाशपाती होती है, उल्टी नाशपाती, इन्वर्टेड का मतलब उल्टा, उल्टी नाशपाती की जैसी इसकी शेप होती है। जो uterus है उसको सपोर्ट कौन करता है, uterus is supported by ligaments and attached to pelvic wall. Pelvic wall के साथ uterus जुड़ा हुआ होता है और उसको सपोर्ट कौन प्रोवाइड करवाता है, लिगामेंट्स प्रोवाइड करवाते हैं। उसके बाद it opens into vagina through a narrow cervix. ये vagina में खुलेगा किसके थ्रू, cervix, मतलब कि vagina और uterus के बीच का जो पोर्शन है वो क्या अपने पास है, cervix है।
The cavity of cervix is called as cervical canal. जो कैविटी है cervix की उसको हम क्या बोलते हैं? सर्वाइकल कैनाल बोल दिया जाता है। उसके बाद जो सर्वाइकल कैनाल है और vagina है, ये दोनों मिलकर बर्थ कैनाल का निर्माण करते हैं, बनाते हैं। उसके बाद walls of uterus has three layers. जो अपने पास uterus की लेयर जो है, uterus की वॉल जो है, उसमें तीन लेयर होती है अपने। अब देखते हैं लेयर्स ऑफ uterus. सबसे पहली जो अपने पास है वो है पेरीमेट्रियम, जो कि थिन होती है, पतली होती है और external है, सबसे बाहर वाली लेयर है। उसके बाद मायोमेट्रियम, पेरीमेट्रियम से अंदर वाली जो लेयर है, उसके अंदर की तरफ जो लेयर है वो कौन सी है? मायोमेट्रियम है। ये थिक होती है और मिडल पोर्शन हो गया made up of smooth muscles, बीच वाली लेयर है, थिक है और ये बनी किसकी होती है? वो बनी होती है स्मूथ मसल्स की बनी होती है। उसके बाद myometrium provide strong contraction during delivery. जो मायोमेट्रियम है वो स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन प्रोवाइड करवाएगी कब? ड्यूरिंग डिलीवरी। डिलीवरी के टाइम पे जो कॉन्ट्रैक्शन प्रोवाइड करवाती है uterus को वो कौन सी लेयर है? मायोमेट्रियम है। और ये एक बनी किसकी होती है? स्मूथ मसल्स की बनी होती है। तीसरी जो लेयर अपने पास उसका नाम है एंडोमेट्रियम। ये सबसे अंदर वाली लेयर है और इसको बोल दिया जाता है, ये क्या है? ग्लैंडुलर लेयर है uterus की। उसके बाद endometrium line uterus from inside, मतलब कि uterus को अंदर की तरफ से लाइन कौन करता है, कवर करके कौन रखता है, तो वो क्या है अपने पास? एंडोमेट्रियम लेयर है। उसके बाद endometrium undergoes cyclic changes during menstrual cycle. तो जैसे जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल चलता है तो कौन सी लेयर के अंदर बदलाव आते रहते हैं, चेंजेस किसके अंदर आएंगे, तो किसके अंदर आएंगे? एंडोमेट्रियम लेयर के अंदर आते हैं। उसके बाद देखते हैं External genitalia क्या है। जो External genitalia है उसमें क्या क्या होएगा, तो it includes, सबसे पहला है मोन्स प्यूबिस, सबसे पहला पोर्शन क्या है? मोन्स प्यूबिस। फिर है लेबिया मेजोरा, लेबिया मेजोरा, फिर लेबिया माइनोरा, फिर हाइमन एंड clitoris. ये सारे के सारे जो मैंने आपको स्क्रीन पे लिख के दिखा रखे हैं, ये क्या अपने पास External genitalia के पार्ट हैं भाई। सबसे पहला मोन्स प्यूबिस, फिर लेबिया मेजोरा, फिर लेबिया माइनोरा, फिर हाइमन और फिर clitoris. अब ये सारे एक एक करके हमको पढ़ने हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मोन्स प्यूबिस क्या है। It is cushion of fatty tissue. Cushion का मतलब एक गद्दी टाइप में है। ये जो फैटी टिश्यू है उसकी एक गद्दी जैसी स्ट्रक्चर है जिसको हम क्या बोल देते हैं? मोन्स प्यूबिस बोल देते हैं। Covered by skin and pubic hairs. इसको कौन कवर करता है भाई? स्किन और प्यूबिक हेयर, जो अपने पास प्यूबिक हेयर है वो और स्किन इसको कवर करके रखते हैं। उसके बाद है लेबिया मेजोरा। लेबिया मेजोरा क्या है? Fleshy folds of tissue. Tissue के फोल्ड्स है ये एक तरीके से। ये मिलते कहाँ पर है? Extends down from mons pubis. Mons pubis से नीचे की तरफ। उसके बाद it surrounds vaginal opening. जो वेजाइनल ओपनिंग है उसको सराउंड करके कौन रखता है, घेर कर कौन रखता है, तो वो कौन है भाई? लेबिया मेजोरा है। उसके बाद लेबिया माइनोरा, ये क्या अपने पास पेयर्ड फोल्ड्स ऑफ टिश्यू है। ये भी क्या अपने पास टिश्यू के फोल्ड है। ये होते कहाँ पर है? It is present under the labia majora. Labia majora के नीचे की तरफ क्या मिलेगा? Labia minora.
उसके बाद है हाइमन। हाइमन क्या होता है देखो, the opening of vagina is covered partially by a membrane called hymen. मतलब कि जो vagina की ओपनिंग है वो पार्शियली, मतलब कि थोड़ी सी एक मेम्ब्रेन के द्वारा ढकी हुई होती है, कवर की होती है, और उस, उस मेम्ब्रेन को, उस लेयर को क्या बोलेंगे, हाइमन बोल दिया जाता है। अब देखते हैं clitoris क्या है। जो clitoris है वो क्या है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर है, मतलब कि फिंगर जैसी दिखने वाली स्ट्रक्चर है। Present at the upper junction of labia minora. ये प्रेजेंट कहाँ पर होती है, अपर जंक्शन जो है लेबिया माइनोरा का जो अपर जंक्शन है जहाँ पर वो मिले हुए थे, हुए होते हैं, वो वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं अबो द यूरेथ्रल ओपनिंग। जो यूरेथ्रल ओपनिंग है उसके ऊपर की तरफ clitoris मिलता है। आपको एक बात और यहाँ पे मैं बता दूँ, मेल के केस में जो External genitalia था वो यूरिन और स्पर्म, मतलब कि सीमन और यूरिन दोनों के लिए कॉमन पाथ शो करता है। लेकिन अपने पास female के केस में क्या है, यूरेथ्रल ओपनिंग अलग है और वेजाइनल ओपनिंग अलग है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद हाइमन टॉर्न और ब्रेक ड्यूरिंग फर्स्ट इंटरकोर्स, मतलब कि जो हाइमन लेयर अभी हमने पढ़ी है उसका ब्रेकडाउन होता है कब, जब फर्स्ट इंटरकोर्स किया जाता है। पहली बार जब इंटरकोर्स female के केस में किया जाता है तो उसके टाइम पे क्या होता है भाई, हाइमन टूट जाती है। However it can be broken during playing some sports like horse riding, cycling. लेकिन जो हाइमन है टूट-, उसके टूटने के और कारण भी हो सकते हैं, जैसे कुछ एक स्पोर्ट्स अपने पास है, हॉर्स राइडिंग है, साइकिलिंग है, इनके टाइम पे भी वो क्या कर सकती है भाई, हाइमन टूट सकती है। Hence hymen is not a reliable indicator for virginity. तो हम हाइमन के बेस पे किसी की वर्जिनिटी को निर्धारित नहीं कर सकते। तो ये था अपने पास हाइमन के बारे में। उसके बाद mammaryglands के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहली बात, a pair of functional mammary glands is characteristics of female mammals. मतलब कि जितने भी mammals हैं, जितने भी female mammals हैं, उनके अंदर एक फंक्शनल mammaryglands का पेयर होना जरूरी है, मतलब कि उनकी करेक्टरिस्टिक्स है, वो तो मिलेगा ही मिलेगा। उसके बाद it contains glandular tissue and variable amounts of fat. मतलब कि जो मैमरी ग्लैंड है उसके अंदर दो पोर्शन मिलेंगे आपको, एक मिलेगा ग्लैंडुलर टिश्यू, मतलब जो कि कुछ ना कुछ सिक्रीट करता हो, और वेरिएबल अमाउंट ऑफ फैट्स, मतलब कि कुछ एक फैट आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद glandular tissue is divided into 15 to 20 mammary lobes. जो भी पार्ट है अपने पास मैमरी ग्लैंड का, जिसको हमने बोला था ग्लैंडुलर टिश्यू, उसको आगे डिवाइड कर दिया 15 टू 20 मैमरी लोब्स के अंदर। मतलब कि जितना भी अपने पास ग्लैंडुलर पार्ट है उसमें उसको 15-20 कंपार्टमेंट में डिवाइड कर दिया, उनको बोल दिया mammary lobes. Mammary lobes contain cluster of cells called alveoli. जो मैमरी लोब्स हैं उसके अंदर सेल्स के गुच्छे मिलेंगे, क्लस्टर मिलेंगे, और उन सेल्स को क्या बोल दिया भाई, एल्वेलाई बोल दिया गया।
Milk is secreted by cells of alveoli. जो अपने पास गुच्छा है जिसको हमने एल्वियोलाई बोला है, उसकी जो सेल्स हैं वो क्या करेगी, मिल्क को सिक्रीट करेगी, प्रोड्यूस करेगी। उसके बाद milk is stored in cavity या ल्यूमेन ऑफ एल्वियोलाई। जो मिल्क अपने पास सिक्रीट हुआ है, प्रोड्यूस हुआ है, उसको स्टोर कौन करेगा, एल्वियोलाई की जो कैविटी है, जो ल्यूमन है, अंदर का जो खाली स्पेस है, वो क्या करेगा, अभी मिल्क को स्टोर करेगा। उसके बाद alveoli opens into mammary tubules. जो एल्वियोलाई है जहाँ पर अपने पास मिल्क स्टोर हुआ है, वो खुलती किसके अंदर है, तो वो खुलेगी मेमोरी ट्यूबुल्स के अंदर। जो मेमोरी ट्यूबुल्स है वो एक दूसरे से जुड़कर एक नई डक्ट बनाती है, वो उस डक्ट को क्या बोल दोगे, मेमोरी डक्ट्स। कुछ एक मेमोरी डक्ट्स मिलकर आगे एक बड़ी स्ट्रक्चर बनाती है, उसको बोलते हैं एम्पुला। क्या बोलते हैं, एम्पुला। उसके बाद जो एम्पुला है अपने पास, एम्पुला कनेक्टेड होता है आगे लैक्टिफेरस डक्ट्स के साथ। किसके साथ, लैक्टिफेरस डक्ट्स के साथ। और जो लैक्टिफेरस डक्ट्स हैं यहाँ से मिल्क को सक आउट कर दिया जाता है, बाहर निकाल लिया जाता है बेबी के द्वारा। तो ये थी अपने पास मेमोरी ग्लैंड्स के बारे में मेन मेन बातें। अब डायग्राम देखते हैं इसका, मेमोरी ग्लैंड्स का। ये देखिए आपके सामने डायग्राम है, इसमें आप देख सकते हो फैट्स आपको दिखा रखी है, मेमोरी स्किन सबसे बाहर वाली जो लेयर हुई वो होगी, मेमोरी डक्ट है, मेमोरी डक्ट ज्वाइन करके क्या बना रही है, मेमोरी एम्पुला बना रही है। मेमोरी एम्पुला आगे लैक्टिफेरस डक्ट में खुलती है और लैक्टिफेरस डक्ट से आगे सीधा बेबी क्या करता है, मिल्क को सक आउट कर लेता है। तो ये था अपने पास मेमोरी ग्लैंड्स के बारे में, और पूरा का पूरा जो Reproductive System था फीमेल के केस में वो आज हमने डिस्कस किया। Thanks all of you, that is all about female reproductive system. Female reproductive system के बारे में जो कुछ भी हमको पढ़ना था, सारी की सारी मेन बातें मैंने आपको समझा दी। ये सारी की सारी एनसीईआरटी को कवर करती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें।